Hello friends, welcome to XorRtiCaGaMing। आज का इस वीडियो में मैं बात करूंगा EUROCUP का match Russia versus Finland lineup out हो चुका है। आफ्टर लाइनअप वीडियो, because आप लोगों का बहुत सारे का रिक्वेस्ट आता है मेरे पास जो कैसे आफ्टर लाइनअप में प्लेयर समझता हूँ, कैसे टैक्टिक्स। अभी तक जितना भी मैंने वीडियो बनाया था वो बिफोर लाइनअप है, ये आफ्टर लाइनअप वीडियो ताकि आप लोगों का टीम बनाने में आसानी हो। देखिए, मैं कॉपी पेस्ट टीम में ट्रस्ट नहीं करता हूँ, तो कॉपी पेस्ट मत करना, प्लेयर को समझना। और उस क्योंकि लाइनअप आउट हो चुका है, बाईस ही प्लेयर है और मैं उनको बता दूंगा, तो वो समझ के अपना टीम बनाना, ठीक है। तो सबसे पहले चलते हैं लाइनअप के ऊपर एंड स्ट्रेटेजी के ऊपर। अगर टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं किए हो तो टेलीग्राम पे ज्वाइन कर दो और वीडियो को लाइक कर लो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बहुत सारे लोग ऐसे वीडियो देखते हो जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे भी आपको ऐसा लास्ट मोमेंट वीडियो आपको अच्छे से मिल जाए। तो बात करते हैं दोनों टीमों के बारे में, FINland VS Russia। यहाँ पे जो रशिया है ये क्लियर फेव, मतलब फेवरेट है, ठीक है। क्लियर फेवरेट रशिया में तीन प्लेयर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन कौन? आर्टेम, अलेक्जेंडर गोलोविन और अलेक्सी मिरानचुक, ठीक है। ये जो तीन प्लेयर है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इनका गोल देखिए, गोलोविन जो है इनका चांसेस असिस्ट करने का ज़्यादा है, ये क्रिएटिव मिडफील्डर है, ठीक है। ये फॉरवर्ड नहीं है, ये क्रिएटिव मिडफील्डर है, असिस्ट करने का ज़्यादा चांसेस है। और अगर फॉरवर्ड का बात करूँ तो आर्टेम और एलेक्सी मिरानचुक, इन दोनों का गोल चांसेस सब सबसे ज़्यादा होगा। तो ये दो गोल और ये एक है असिस्ट का चांसेस वाला। उसके बाद मैं अगर गोल असिस्ट और सबसे रशिया का बेस्ट प्लेयर का बात करूँ तो वो है मारियो फर्नांडिस। इनको तो छोड़ना ही मत, किसी भी टीम में इनको छोड़ना नहीं चाहिए। ये बहुत अच्छा प्लेयर है, कभी भी गोल असिस्ट कुछ ना कुछ तो करके जाएगा मैच पे। सबसे डेंजरस प्लेयर रशिया का यही है। बाकी अगर मिडफील्ड सेक्शन में बात बात करूँ, देखो ओजडेवब ये अच्छा प्लेयर है, ये सपोर्ट के लिए आप ले सकते हो टीम पे, आपको पासिंग इंटरसेप्शन ये सब का पॉइंट दे सकता है। असिस्ट का चांसेस तो मैं उतना ज़्यादा नहीं बोलूँगा क्योंकि फिनलैंड भी अच्छा टीम है, असिस्ट उतना कर नहीं पाएंगे, ठीक है। बट आपको पासिंग इंटरसेप्शन टैकल ये सबसे पॉइंट देंगे। बाकी इन दोनों को मैं उतना फेवरेबल नहीं करता हूँ। ग्रैंड लीग में अगर एक टीम में ट्राई करना है तो एक एक करके ट्राई कर लेना, ठीक है। मैं उतना फेवर करने वाला तो हूँ नहीं। साथ ही साथ में डिफेंस सेक्शन में आप अगर मतलब रशिया के फॉर्म में क्लीन शीट अगर चाहते हो तो क्लीन शीट में आप चार डिफेंडर रशिया को ले सकते हो, नो इश्यूज ऑन that, ठीक है। रशिया मैच को शायद जीत ही जाएगा इस बार। अच्छा, अगर मैं फिनलैंड का बात करूँ तो फिनलैंड का सबसे बेस्ट स्ट्राइकर कौन है? पुटकी। टीमो पुटकी को छोड़ना मत, पिछले दिन ने गोल नहीं किया था, छोड़ना मत क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ठीक है।
जोएल इनको, इन्होंने पिछले दिन गोल किया था तो सारे लोग इनको सिलेक्शन के ऊपर जाएंगे, मैं नहीं जाऊंगा। मैं ये नहीं बोलता हूँ जो रशिया पिछले दिन रशिया बेल्जियम के साथ हार गया है, बट बहुत अच्छा खेला था, ठीक है। बेल्जियम को टक्कर देना कोई आसान काम नहीं है, नंबर वन टीम है, world ranking number one team है, उनको टक्कर दिया था। तो फिनलैंड तो रैंकिंग में शायद थर्टी या फिर थर्टी सेवन है, जस्ट एक मिनट, हाँ फिफ्टी फोर है फिनलैंड रैंकिंग पे, तो खतरनाक यहाँ पे रशिया ही होगा। तो मैं इनको तो लेना उतना पसंद नहीं करूँगा, लोग को लोग ले रहे हैं, लोगों को लेने दो, ठीक है, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता उससे। अच्छा, डिफेंस पे फिनलैंड बहुत अच्छा खेला था, ये तीनों का डिफेंस बहुत अच्छा खेला था, सॉलिड डिफेंस है। याद रखना फिनलैंड के अगेंस्ट पे जो डेनमार्क का मैच था उस पे क्रिश्चियन एरिक्सन का जो हार्ट अटैक आया था उसके वजह से डेनमार्क का अटैकिंग भी कम हो गया था, प्लेयर्स का जो मेंटल स्ट्रेंथ है वो भी टूट गया था, तो इसीलिए फिनलैंड को जीतना हुआ पे आसान हो गया। फिनलैंड फर्स्ट टाइम कोई यूरोपियन चैम्पियनशिप जैसा मैच पे जीत गया, ठीक है, बट हर दिन ये चीज़ नहीं होता। रशिया बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है, ठीक है। अगर यहाँ पे मैं दूसरा प्लेयर का बात करूँगा ना, तो पुटकी छोड़ के यहाँ पे मेरा पसंद का प्लेयर है ग्लेन कमारा और जुक्का, ठीक है, ये दोनों भी अच्छा प्लेयर है। अगर आप डिफेंस पे जा सकते हो तो टैकल्स इंटरसेप्शन के लिए आप पाउलस को भी ट्राई कर सकते हो। तो चलता हूँ Dream11 का टीम के ऊपर, क्या मेरा टीम रहेगा। मैं अभी तक टीम बनाया नहीं हूँ, टीम बना आपके सामने ही बनाता हूँ तो आपके लिए आसान रहेगा। तो मेरे टीम पे दुजपा, पुटकी और एलेक्सी मिरानचुक, ये तीनों के तीन ही हो गए, ठीक है, ये तीनों को मैं छोड़ के नहीं जाऊंगा। गोलोविन को मैं लूँगा, गोलोविन के साथ साथ मैं यहाँ पे फिनलैंड की तरफ से ग्लेन कैमरा और लॉट को मैं ले रहा हूँ। साथ ही साथ रशिया का जो डिफेंस डिफेंडर मैं रशिया को ही ले रहा हूँ, ठीक है। और कोई है रशिया का, रशिया का जस्ट एक मिनट, रशिया का नहीं, रशिया का और कोई डिफेंस पे है नहीं, तो रशिया का मैं साथ ही साथ मैं रशिया का गोलकीपर उठा लिया और फिनलैंड का यहाँ से मैं आ, लूँगा, जस्ट मैं यहाँ से लूँगा, जस्ट एक मिनट मुझे चेक करना तो देखो ऐसे ही मैं चेक करता हूँ, आपके सामने ही मैं दिखाता हूँ मैं कैसे चेक करता हूँ। जोनाटोवियो, इनको देखो, इनको ब्लॉक क्लियरेंस टैकल्स अच्छा है, पोजीशनिंग ठीक है। ये ये देखो, ये येलो मार्क जो है ना, ये ग्राउंड पे पोजीशन, डिफेंस का पोजीशन समझता है। ये मैं ब्लॉक शॉट, क्लियरेंस, पासिंग ये सब चेक कर रहा हूँ, ऊपर आया ही नहीं है टोवियो। आजूरी को देखता हूँ, आजूरी को ग्राउंड क्लियरेंस थोड़ा सा बेटर लग रहा है मुझे, हाँ मैं ग्राउंड क्लियरेंस आजूरी को थोड़ा सा बेटर लग रहा है। उरेमोन का, उरेमोन का और भी बेटर लग रहा है मुझे, ग्राउंड क्लियरेंस पासेस कम है बट की पासेस। तो चलो मैं रिस्क लेता हूँ, उरेमोन उरोनन के साथ मैं जा रहा हूँ, जे उरोनन, हाँ यहाँ पे जे उरोनन के साथ जा रहा हूँ। अगर सेफ जाना है तो आप जाओ, चले जाओ आजुरी के साथ, ठीक है। अगर गोल असिस्ट करने का चांसेस का देखना है, की पासेस देखो कैसे मैं समझा, यहाँ पे देखो उरेमोन का ये देखो ग्राउंड क्लियरेंस ज़्यादा है, विंग पे आ रहा है बॉल का, इसलिए देखो की पासेस वन हो गया है, ये देखो मतलब बॉल लॉन्ग बॉल उठ मतलब उठाया है, क्रॉस किया है विंग से, चांसेस क्रिएट कर रहा है, तो ये असिस्ट का चांसेस रखता है, जिनका पॉसिबिलिटी बहुत ही कम है, फाइव परसेंट का चांस है, ठीक है। तो इनका पासेस कम होता है, बट इनका अगर चांसेस कम होता है तो आपको ना ये आपको ऑल टाइम ये पास टैकल्स इंटरसेप्शन से ज़्यादा पॉइंट दे सकता है। अगर उन्होंने असिस्ट कर दिया तो वो पॉइंट ज़्यादा देंगे, ठीक है। अगर वो असिस्ट नहीं कर पाया ना तो ये जो प्लेयर है ये प्लेयर आपको पॉइंट ज़्यादा देने वाला है, ठीक है। तो ये चीज़ को याद रखना, आप, आप फिनलैंड से गोल एक्सपेक्ट कर रहे हो या फिर नहीं कर रहे हो। अगर आप गोल एक्सपेक्ट कर रहे हो, क्योंकि मैं यहाँ पे टीमो पुटकी को ले रहा हूँ, तो टीमो पुटकी को ले रहा हूँ तो इस, इस, इसका मतलब मैं फिनलैंड की तरफ से एक गोल एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, तो मैं उर्नन को लिया। अगर मुझे लगता है नहीं गोल नहीं होगा तो मैं उर्नन को नहीं लूँगा, अजूरी को ले लूँगा। ये आपके ऊपर डिसीजन है, जस्ट, जस्ट वन प्लेयर का, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन का मैं अगर चॉइस बोलूँ तो, तो स्मॉल लीग पे best captain vice captain choice है दुजबा और मारियो फर्नांडिस, ठीक है, ये दोनों तो बेस्ट चॉइस है। अगर थर्ड ऑप्शन का बात करूँगा तो पुटकी, ठीक है, ये तीनों छोड़ के स्मॉल लीग के ऊपर जाना ही मत किसी के साथ, ठीक है। अगर ग्रैंड लीग का मैं बात करूँगा तो मिलन चुक है, गोलोविन है, और यहाँ पे अगर मैं बात करूँगा तो ग्लेन कमारा भी एक अच्छा खासा ऑप्शन हो सकता है आपके लिए। तो यही ऑलमोस्ट मैं फाइनल टीम में आपको दे दिया हूँ। वीडियो देखिए, ग्रैंड लीग खेलिए, और यहाँ पे जो भी जीएल है ये देखो साढ़े तीन लाख का जीएल है, तीन लाख का जीएल है, विन करिए, विन करके मुझे स्क्रीनशॉट भेज दीजिए। Thank you so much, all the best. और चैनल पे ज्वाइन हो जाइए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you.